नमस्कार, मैं डॉक्टर शुविता सुनवालकर, वैसेस फर्टिलिटी सेंटर बैगम में क्लिनिकल हैड और फर्टिलिटी स्पेशलिस्ट हूँ वजन का फर्टिलिटी के ऊपर क्या आसर होता है BMI यानि की Body Mass Index ये बताता है कि आपका वजन हाइट के अनुसार बराबर है के नहीं नॉर्मल BMI रहता है 19 तू 25 तक अगर आपका BMI 19 से कम है तो आप Underweight केटगरी में आते हैं अगर आपका BMI 30 से उपर है तो आप Obesity के के केटगरी में आते हैं अगर आप Underweight हो या Overweight या Obes हो तो ये Fertility के उपर असर पड़ता है और एग का Quality और पुरुष में Sperm का Quality के उपर असर होता है तो आप Overweight हो या Underweight हो Overweight है तो आपको वजन कम करना चाहिए और Underweight है तो आपका वजन बढ़ाना चाहिए अगर आपका वजन बढ़ाना चाहिए झाल